दोस्तों नमस्कार, स्वागत है फिर से इस नई वीडियो में। आशा करते हैं कि आप लोग अच्छे होंगे। दोस्तों इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं आज बहुत ही इंपॉर्टेंट न्यूज़ को लेकर के, कटअप को लेकर के। जहां तक कि आपको पता होगा कि जो है एसएसटी का जो है रिजल्ट सिक्स टू एट और नाइन टेंथ का जो अभी तक नहीं दिया गया है, लेकिन संभावना कब तक आने का, क्या आज आ सकता है या नहीं आ सकता है, क्यों इतना देरी हो रहा है रिजल्ट आने में, सारा जानकारी इस वीडियो में हम आप लोग को बताएंगे और आप लोग इस वीडियो में बने रहें। दोस्तों चलिए चलते हैं, आज हम जानते हैं सिक्स टू एट का एसएसटी का जो कट ऑफ है उसको लेकर भी बात करेंगे। सबसे पहले आज जानेंगे कि क्या आज सही में जो है रिजल्ट, आज जितने भी बाकी है रिजल्ट मैथ का, फिजिक्स का, इलेवन ट्वेल्थ का, इसके बाद सिक्स टू एट का, एसएसटी का, नाइन टेंथ का, एसएसटी का, क्या आज आ सकता है रिजल्ट? तो सबसे पहले मैं आप लोग को बता देना चाहूँगा कि जितने भी सारे अभी सब्जेक्ट का रिजल्ट बाकी था, आज क्लियरली जो है आपका रिजल्ट हंड्रेड परसेंट दे दिया जाएगा। आज लगभग दस ग्यारह के बीच, आप ग्यारह बजे के बीच रात में डिक्लेयर कर दिया जाएगा, क्योंकि रिजल्ट आना है, क्योंकि इसका आंसर की भी दोबारा रिलीज कर दिया गया है। अगर आंसर की आप लोग जाकर चेक नहीं किए, जाकर आप लोग चेक कर सकते हैं। चलिए हम बात करते हैं सबसे पहले दोस्तों वेबसाइट पे जाकर के आप लोग को हम अच्छे से समझाते हैं कि कट ऑफ क्या होने वाला है। इस वीडियो में लास्ट तक बने रहे। चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, साथ ही साथ बेल आइकन दबा दीजिए, क्योंकि आपको आ, मेरा वीडियो जब भी बनेगा आपके पास नोटिफिकेशन चला जाएगा, फिर इस वीडियो को आप अच्छे से देख सकते हैं, जो आपके लिए हेल्पफुल होगा। चलिए वेबसाइट पर चलते हैं। तो दोस्तों जैसे ही वेबसाइट पे आते हैं बिहार बीपीएससी का वेबसाइट पर, तो वैसे ही आप लोग देख सकते हैं चौबीस तारीख को जो रात में, यानी कि कल जो रिलीज किया गया था आ, आपका रिजल्ट, उसके बाद अभी आज पच्चीस तारीख है, रिजल्ट आप अभी प्रकाशित नहीं किया गया है। परंतु मैं आप लोगों को बताना चाहूँगा दोस्तों इस वीडियो में कि कट ऑफ क्या होने वाली है S S six to eight S S T का और नाइन टेंथ एस एस टी का बाकी और विषय का। तो दोस्तों जैसे ही आप लोग को मैं बता देना चाहूँगा कि कट ऑफ जो है काफ़ी हाई जा रहा है। मैथ साइंस का भी आप लोग देखे थे एटी सिक्स गया था यू आर में, इसके बाद जो है आप अगर देख पाते हैं तो बी सी में भी गया था सेवेंटी सिक्स के आसपास। तो इसको लेकर के देखा जा सकता है एसएसटी में जो है विद्यार्थी ज़्यादा है। जब भी एसएसटी की बात करते हैं तो दोस्तों विद्यार्थी यहाँ पे आपको आपको किसी भी सब्जेक्ट से ज़्यादा मिलेगा, क्योंकि यहाँ पे विद्यार्थी का ज़्यादा जमा भीड़ है और बहुत सारे विद्यार्थी आर्ट्स लेके पढ़ाई किए हैं। तो आप लोगों को मैं कटअप की अगर बात किया जाए एसएसटी के, तो S S T six to eight के लिए अगर कटअप की बात करें दोस्तों, तो आपका जो है यू आर अगर कहा जाए यू आर, तो आपको यहाँ पे आपको बेरासी टू एट्टी फाइव यानी कि पचासी, बेरासी से पचासी आपका रहने वाला है। इससे आगे प्लस ही हो सकता है लेकिन माइनस नहीं होगा, क्योंकि विद्यार्थी यहाँ पे काफ़ी ज़्यादा है दोस्तों। अगर यू आर अगर आपका बेरासी से पचासी रहेगा तो आपको यहाँ पे फीमेल का भी जो है आपको यहाँ पे seventy eight, seventy eight to eighty के बीच रहेगा। इसमें थोड़ा सा कम हो सकता है, पचहत्तर से अठहत्तर के बीच हो सकता है, लेकिन यू आर जो है आपका आ, मेल का जो कट ऑफ आपको यही रहेगा जो आप लोग देख रहे हैं स्क्रीन पे, ठीक है। अब हम बात करते हैं ninth nine to nine to tenth विद्यार्थियों के लिए बात करते हैं दोस्तों, तो इसका जो एसएसटी का है, ठीक है, उसका जो होने वाला है, क्योंकि विद्यार्थी इसमें भी काफ़ी है लेकिन इसका कट ऑफ थोड़ा सा कम होने होगा। यू आर को अगर देखते हैं तो हम इसको कह सकते हैं अस्सी से बेरासी, यानी कि अस्सी से बेरासी आपका जा सकता है इसका यू आर का S S T nine to tenth का, ठीक है। अगर यहाँ पर हम फीमेल की बात करते हैं, ठीक है, यू आर फीमेल, ठीक है, एफ यानी कि समझ फीमेल, तो यहाँ पे आपको नाइन टेंथ एस एस टी में आपको जो है सेवेंटी फाइव टू टू आपको जो है एट्टी तक देखने को मिलेगा, ठीक है, सेवेंटी फाइव टू एट्टी ये आपका होगा फीमेल के लिए। इससे थोड़ा सा क्या हो सकता है कि कम हो सकता है, यानी कि तिहत्तर से सत्तर के बीच हो सकता है, लेकिन आपका अस्सी से नीचे ही रहेगा। अगर हम बात करते हैं फिर बीसी का, ठीक है, अगर बीसी की हम बात करते हैं तो बीसी का क्या होने वाला है कट ऑफ आप लोग जान लीजिए। बीसी का जो है मेल, मेल के लिए आपका कट ऑफ होने वाला है seventy six to seventy six to seventy eight, इसके ऊपर कभी भी नहीं जा सकता है, इतना याद रखिएगा, क्योंकि सारा एनालिसिस करके मैं आप लोग को बता रहा हूँ और जितना भी बता रहा हूँ सटीक बता रहा हूँ, ठीक है। तो ये होने वाला है। बाकी का जो सब्जेक्ट है जैसे कि अलेवन ट्वेल्थ के लिए, उसमें मैथ का भी आएगा, फिजिक्स केमिस्ट्री बायो जो आने वाला है, उसकी कटअप की अगर बात किया जाए तो उसका कटअप थोड़ा सा कम जाएगा, क्योंकि विद्यार्थी वहाँ पे काफ़ी ज़्यादा है नहीं। अगर हम फिजिक्स की बात करते हैं, फिजिक्स की बात करते हैं तो उसका यू आर को हम जो है सेवेंटी टू से सेवेंटी एट तक हो सकता है, इससे ज़्यादा नहीं हो सकता है, ठीक है। जो मेन बात था मैंने आप लोगों को एसएसटी के बारे में बता दिया, ठीक है। एसएसटी का जो रिजल्ट है और जो भी रिजल्ट बाकी है अभी, सारा रिजल्ट आज जो है क्लियरली आपको दे दिया जाएगा। आप लोग थोड़ा सा वेट करें, आठ बजे के बाद कभी भी रिजल्ट जो है आठ से ग्यारह के बीच में कभी भी आपका रिजल्ट आ सकता है, ठीक है। अगर चैनल पर नए हैं, वीडियो अगर अच्छा लगा और कोई भी विशेष जानकारी चाहते हैं तो आप मुझे कमेंट करके बताएं, ताकि उस पर आप लोगों को मैं रिप्लाई दे और आपको वीडियो भी बनाकर आप लोगों को बताऊँ। वीडियो अच्छा लगे तो लाइक कर दीजिए, चैनल पर नए हैं चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। धन्यवाद।